The Phillips curve, A W Phillips यानी कि विलियम फिलिप्स एक प्रोफेसर थे लंदन स्कूल ऑफ Economics में। उन्होंने यूके में 1861 से 1957 के बीच में वेज बिहेवियर और unemployment रेट के बीच में स्टडी किया और इस स्टडी के बेसिस पे उन्होंने एक जो है रिलेशनशिप डेवलप की unemployment और वेज रेट के बीच में, inflation और unemployment के बीच में। और जब आप इस रिलेशनशिप के बेसिस पे डायग्रामेटिकली इसको प्रेजेंट करते हो तो एक कर्व डेवलप होता है, उसी कर्व को क्या कहा गया, phillips curve कहा गया। तो विलियम फिलिप्स ने यूके में unemployment और वेज रेट बिहेवियर को स्टडी किया। उन्होंने एक पहला कंडीशन यहाँ पे स्टडी किया कि if unemployment is low, यानी कि अगर unemployment लो है, यानी कि ज़्यादातर लोगों के पास जॉब है, ज़्यादातर लोगों के पास नौकरी है, वो अर्न कर रहे हैं। जब वो अर्न कर रहे होंगे तो उनके पास पैसा होगा, और जब उनके पास पैसा होगा तो वो प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ेगी, यानी कि आपके पास पैसा है तो आप बट ऑब्वियस होता है कि आप डिमांड ज़्यादा करोगे, प्रोडक्ट्स की, गुड्स की, सर्विसेज की डिमांड ज़्यादा करोगे, और जब गुड्स की डिमांड ज़्यादा करोगे तो उस केस में जो कंपनीज हैं उनको ज़्यादा प्रोडक्शन करना पड़ेगा। अब ज़्यादा प्रोडक्शन करने के लिए उनको ज़्यादा लेबर की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, एम्प्लॉयज़ की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। यानी कि यहाँ पे क्या होगा कि there will be higher demand of labour. Companies को, ऑर्गेनाइजेशन को ज़्यादा लेबर रिक्वायरमेंट होगी क्योंकि प्रोडक्शन ज़्यादा करना है। प्रोडक्शन ज़्यादा क्यों करना है? क्योंकि सभी लोग एम्प्लॉयड हैं, सबके पास पैसा है, सब डिमांड कर रहे हैं, तो उनको ज़्यादा प्रोडक्शन करना पड़ेगा। तो ज़्यादा प्रोडक्शन करने के लिए उनको ज़्यादा लेबर की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। अब जब ज़्यादा लेबर की रिक्वायरमेंट पड़ेगी और मार्केट में सभी लोग एम्प्लॉयड हैं और लेबर की रिक्वायरमेंट है, तो बट ऑब्वियसली बात है कि जब कोई चीज़ कम होता है, उसकी डिमांड ज़्यादा होती है, तो उसकी प्राइस क्या बढ़ेगी, उसकी प्राइस बढ़ जाती है। तो सिमिलरली जब लेबर की रिक्वायरमेंट यहाँ पर ज़्यादा है, लेबर की डिमांड बढ़ रही है और सभी लोग एम्प्लॉयड हैं और उस केस में लेबर की डिमांड ज़्यादा है, तो उस केस में जो उनका वेज डिमांड होगा वो क्या बढ़ेगा, बढ़ेगा। यानी कि बार्गेनिंग पावर क्या होगी, वो बढ़ जाएगी। Bargaining power of trade unions या फिर ग्रुप ऑफ वर्कर्स या फिर एम्प्लॉयज़ की क्या होगी, वो इंक्रीज होगी। जब बार्गेनिंग पावर इंक्रीज होगी तो इससे क्या होगा कि वेज रेट जो है वो राइज करेगा। भाई मार्केट में सब लोग एम्प्लॉयड हैं, सबके पास जॉब है और उस केस में ज़्यादा लेबर की डिमांड भी हो रही है। जब ज़्यादा लेबर की डिमांड होगी तो वो आपको ज़्यादा पैसा देने को तैयार होगा। आप ऑलरेडी बीस हज़ार में कहीं जॉब कर रहे हो और आपकी डिमांड किसी दूसरी कंपनी में आती है तो वो कंपनी क्या करती है, आपको बीस हज़ार नहीं बल्कि तीस हज़ार रुपये देकर अपने यहाँ पे हायर कर लेती है। तो वेज रेट क्या होता है, बढ़ता है जब unemployment रेट कम होगा। क्लियर। इसी तरीके से दूसरा कंडीशन क्या है कि if unemployment is high, अगर unemployment हाई है यानी कि ज़्यादातर लोग लोगों के पास जॉब नहीं है, ज़्यादातर लोगों के पास जॉब नहीं है, सब जॉबलेस हैं, तो उस केस में क्या होगा कि there will be excess labour, market में ज़्यादा लेबर अवेलेबल होंगे, तो यानी कि लेबर की डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। भाई मार्केट में सब लोग अनएम्प्लॉयड, जब सब लोग unemployment है तो डिमांड कहाँ करेंगे, जब डिमांड नहीं करेंगे तो गुड्स और सर्विसेज की ज़्यादा प्रोडक्शन होगी नहीं, और जब ज़्यादा प्रोडक्शन नहीं होगा तो कंपनीज को ज़्यादा लेबर की रिक्वायरमेंट होगी नहीं, ज़्यादा लेबर की रिक्वायरमेंट नहीं होगी तो यानी कि वहाँ पे लेबर की डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। जब लेबर की डिमांड कम हो जाएगी तो जो बार्गेनिंग पावर होता है एम्प्लॉयज़ का या फिर वे ट्रेड यूनियंस का, वो क्या होगा, वो डिक्रीज करेगा। भाई मार्केट में ऑलरेडी बहुत सारे लोग घूम रहे हैं, बेरोजगार घूम रहे हैं। जब बेरोजगार घूम रहे हैं तो आप बीस हज़ार मांगोगे, मैं दस हज़ार में किसी और को हायर कर लूँगा, तो बार्गेनिंग पावर क्या होगी, कम हो गई। कब कम हो गई? जब unemployment हाई होता है, यानी कि बेरोजगारी ज़्यादा होती है। तो उस केस में क्या होता है कि जो rise in money wage rate होता है वो कम हो जाता है, स्लो राइज होता है, यानी कि फिर वहाँ पे जो वेज रेट है वो ज़्यादा नहीं बढ़ता है, यानी कि वेज रेट यानी कि जो सैलरी है वो ज़्यादा इंक्रीज, ज़्यादा रेट से इंक्रीज नहीं करेगी। तो यही जो रिलेशनशिप है इसको जो है फिलिप ने फाइंड आउट किया यूके में उस ड्यूरेशन में कि unemployment अगर लो है यानी कि unemployment ज़्यादा नहीं है तो उस केस में वेज रेट जो है बढ़ता है, और अगर unemployment हाई है यानी कि बेरोज़गारी ज़्यादा है तो उस केस में जो मनी वेज रेट है वो ज़्यादा तेज़ राइज नहीं करता है। क्लियर? तो इसी के बेसिस पे उन्होंने जो है एक रिलेशनशिप फाइंड आउट किया। A W Phillips found that rate of unemployment and rate of increase in money wages are inversely related. Inversely यानी कि अपोजिट होते हैं। unemployment बढ़ेगा तो वेज रेट घटेगा, unemployment घटेगा तो वेज रेट बढ़ेगा। तो यही चीज़ उन्होंने जो है फॉर्म किया कि rate of unemployment and rate of increase in money wages are inversely related. Means at higher rate of unemployment the rate of rise in the money wage rate is lower and vice versa. यानी कि अगर हाई होगा unemployment का रेट तो जो rise in money wages rate है वो क्या होगा, लो होगा, और अगर लो होगा unemployment रेट तो जो rate of rise in money wages rate है वो ज़्यादा होगा। अब अगर आपके पास ज़्यादा पैसे हैं यानी कि आपके पास ज़्यादा सैलरी मिल रही है आपको, तो बट ऑब्वियसली बात है कि आपके पास पैसे ज़्यादा होंगे तो आप डिमांड भी ज़्यादा करोगे, और जब आप डिमांड ज़्यादा करोगे किसी भी प्रोडक्ट्स की, गुड्स की, तो उसकी प्राइस भी क्या होगी, कहीं ना कहीं इंक्रीज़ होती है। आपके पास पैसा होगा, डिमांड सब, भाई सबके पास पैसा है, सब ज़्यादा डिमांड करेंगे, सब ज़्यादा डिमांड करेंगे तो मार्केट में उस चीज़ की कमी होगी तो उसकी प्राइसेस क्या होंगी, इंक्रीज़ होने लगती हैं। तो अगर unemployment लो है यानी कि सबके पास जॉब है, सब अर्न कर रहे हैं, तो उस केस में सबके पास पैसा होगा, सबके पास पैसा होगा तो सब डिमांड करेंगे, और जब सब डिमांड करेंगे गुड्स और सर्विसेज की तो उसकी प्राइसेस क्या होंगी, बढ़ेंगी, प्राइसेस बढ़ेंगी। इसी को हम क्या कहते हैं, inflation कहते हैं, यानी कि inflation बढ़ेगा। Inflation मतलब क्या होता है, rise in price of goods and services. जब price of goods and services में राइज होता है, इंक्रीज होता है, तो उसी को inflation कहा जाता है। क्लियर? तो inflation कब आ रहा है यहाँ पे, जब unemployment लो है, यानी कि सभी के पास जॉब है, सब पैसे अर्न कर रहे हैं, जब सब पैसे अर्न कर रहे हैं तो सब डिमांड करेंगे, डिमांड करेंगे तो प्राइस बढ़ेगी, और जब प्राइस बढ़ेगी तो वही चीज़ inflation इंक्रीज कर रही है। इसी तरीके से just opposite unemployment is high, यानी कि सब बेरोजगार हैं, यानी कि मैक्सिमम लोग वहाँ पे बेरोजगार हैं। तो जब unemployment रेट हाई होता है तो उस केस में सबके पास पैसे नहीं होंगे, जब सबके पास पैसे नहीं होंगे तो ज़्यादा डिमांड भी नहीं करेंगे, और जब ज़्यादा डिमांड नहीं करेंगे तो प्राइसेस क्या होंगी, लो होंगी, और जब यानी कि राइज नहीं होंगी, लो होंगी या फिर प्राइस राइज नहीं करेंगी, तो ये क्या होगा, यहाँ पे inflation रेट क्या होगा, लोअर होगा, inflation रेट कम रेट से जो है इंक्रीज करेगा। तो यहाँ पे आपको दो रिलेशन मिल गया, क्या कि अगर unemployment लो है तो inflation हाई होगा, और अगर unemployment हाई है तो inflation रेट क्या होगा, लो होगा। तो ये भी क्या है, phillips curve जो है एक जनरेट करता है। जब आप इसको जो है इस रिलेशन को ग्राफिकली प्रेजेंट करोगे तो एक कर्व डेवलप होगा और उसी कर्व को phillips curve कहा जाता है। तो assuming price level changes in accordance with the wage rate, the Phillips curve describe the relationship between inflation and unemployment. तो phillips curve क्या है, inflation और unemployment के बीच में जो है वो कर्व जो है रिलेशनशिप डिस्क्राइब करता है। क्या डिस्क्राइब करता है? कहता है कि inflation is higher when unemployment is low. Inflation क्या होगा, ज़्यादा होगा जब unemployment लो होगा। सबके पास पैसे हैं तो सब डिमांड करेंगे, सब डिमांड करेंगे तो प्राइस बढ़ेगी, तो inflation बढ़ेगा। तो inflation is higher when unemployment is low and lower when unemployment is high, यानी कि inflation लोअर होगा जब unemployment क्या होगा, हाई होगा। ज़्यादातर लोग के पास जॉब नहीं है, ज़्यादातर लोग बेरोजगार हैं तो डिमांड नहीं होगा ज़्यादा, तो जब ज़्यादा डिमांड नहीं होगा तो प्राइस भी ज़्यादा इंक्रीज नहीं करेंगे, यानी कि जो inflation रेट है वो क्या होगा, लो होगा। तो यही phillips curve कहलाता है। तो जब ग्राफिकली आप उसको प्रेजेंट करेंगे तो इस तरीके से आपके पास एक कर्व आएगा और ये जो ब्लू में आप कर्व देख रहे हैं इसी को जो डाउनवर्ड स्लोपिंग है, कनकेव है, इसी को हम phillips curve कहते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं unemployment रेट है और inflation रेट है। तो unemployment अगर छः परसेंट है तो inflation क्या होगा, दो परसेंट है। unemployment अगर जो है तीन परसेंट है तो उस केस में जो inflation रेट है वो सात परसेंट है। unemployment कम है, unemployment कम है तो सबके पास पैसा है, सब डिमांड कर रहे हैं तो प्राइस बढ़ रही है, यानी कि inflation भी बढ़ रहा है। और unemployment ज़्यादा है यानी कि सबके पास पैसा नहीं है, सब पैसा नहीं है तो सब डिमांड भी नहीं करेंगे, ज़्यादा डिमांड नहीं होगी। जब ज़्यादा डिमांड नहीं होगी तो प्राइस भी ज़्यादा चेंज नहीं करेगा, तो inflation क्या होगा, कम होगा। तो that is called Phillips curve. तो ये जो phillips curve था वो 1960s में बहुत फेमस था, 1960s में। लेकिन 1970s में क्या होता है कि यूएसए में, अमेरिका में क्या होता है कि एक ऐसा सिचुएशन आता है कि जब inflation रेट भी बढ़ रहा था और unemployment रेट भी जो है वो बढ़ रहा था, unemployment रेट भी बढ़ रहा था और inflation रेट भी जो है बढ़ रहा था। तो उस स्टेज को क्या कहा गया, Stagflation, जहाँ पर ये जो phillips curve था वो फेल हो जाता है। The Phillips curve failed in 1970s when in USA there was a situation of high unemployment and high inflation. Unemployment भी हाई था और inflation भी हाई था। phillips curve जैसे इसका अपोजिट कहता है, लेकिन सेवेंटीज़ में, नाइनटीन सेवेंटीज़ में एक ऐसा सिचुएशन है कि जहाँ पे एम्प्लॉयमेंट, unemployment भी बढ़ रहा है और उसका रेट हाई है और जो inflation का रेट है वो भी हाई है। तो इस स्टेज को क्या किया गया, Stagflation कहते हैं, और उसमें जो है phillips curve जो है वो फेल हो जाता है। तो यही चीज़ क्या कहलाता है, this time is also called breakdown of Phillips curve in nineteen seventies. तो ये ब्रेकडाउन था phillips curve का नाइनटीन सेवेंटीज़ में। क्यों? क्योंकि phillips curve कहता है कि अगर inflation ज़्यादा होगी तो unemployment क्या होगा, वो लो होगा। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ था नाइनटीन सेवेंटीज़ में कि unemployment भी हाई थी और जो inflation था वो भी हाई था। तो इस सिचुएशन को Stagflation कहा गया और इसको breakdown of Phillips curve in nineteen seventies कहा गया था। तो होप कि आपको phillips curve क्या है वो समझ में आया होगा। Wish you all the best, keep watching.